Welcome back to the my channel. ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि अभी तक आप लोगों ने bcece le का एग्ज़ाम दे दिया है या बीसीसी का एग्ज़ाम दे रखा है आप लोगों ने, रिजल्ट भी आ चुका है, आप लोगों की ये भी पता चल चुका है कि आप लोगों का कितना रैंक है और कैसे कॉलेज मिलेगा, ये सब भी आप इंटरनली गेस कर चुके होंगे। बट इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि bcece le का अभी तक काउंसलिंग का डेट नहीं दिया गया है, इसके पीछे रीज़न क्या है हो सकता है और ये कब तक होने की संभावना रहेगी। तो आज का जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला रहेगा, तो आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिएगा आज का वीडियो अपना स्टार्ट करते हैं। तो सो, सो गाइस, सबसे पहले देखिए कि मैं बात करता हूँ कि कल के डेट में एक नोटिस निकला था जो कि आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा होगा। ये state board of technical education Bihar की तरफ से निकला था। इसमें उन्होंने यही बताया था कि जो सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, ठीक है, जो डिप्लोमा कर रहे थे अभी 2020 में पास आउट होने वाले थे, उनका रिजल्ट जो है सिक्स सेमेस्टर का यानी कि फाइनल ईयर का अभी तक नहीं दिया गया है। और इस नोटिस में यही बताया जा रहा है कि 20/12/2020 को ये परीक्षा फल उन लोगों के घोषित कर दिया जाएगा, इसके बाद किया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आप स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि इसके बाद ही घोषित करने को बताया जा रहा है। यानी कि आप सोच के देखिए, जब bcece le का एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था तो उसमें bcece le के एग्ज़ाम में वैसे लड़के भी इन्वॉल्व होते हैं जो कि अपेयरिंग में होते हैं। ठीक है, तो अपेयरिंग जब अलाउ होते हैं तो अपेयरिंग वालों को तो रिजल्ट हुआ ही होगा, सिंपल बात है। तो उन लोगों का भी लेकर के काउंसलिंग कराना है बीसीसी को। तो इनके रिजल्ट देने के पहले किसी भी हालत में बी बीसीसी बोर्ड कभी भी आपका काउंसलिंग नहीं कराएगा, पहली बात। ठीक है, देखिए अब दूसरी बात ये है कि जब भी bcece le Councelling कराएगा तो इन लोगों का फाइनल रिजल्ट देने के बाद ही कराएगा। तो अब यहाँ से हम लोग अनुमान लगा, लगा सकते हैं कि बीसीसी का जो काउंसलिंग होने वाला रहेगा वो कभी भी होगा तो आपका 20 के पहले नहीं होगा। ठीक है, तो देखिए जब 20 को बाद रिजल्ट देने को बोला है तो मान के चलते हैं 5 दिन भी लगाते हैं अगर रिजल्ट देने में, ठीक है, यानी कि 25 तक ये आपका रिजल्ट ही देगा। ठीक है, क्योंकि 20 के बाद देगा यानी कि 21, 22, 23, 24, 25 तक भी दे देता है, तो ये मान के हम लोग चलते हैं, यानी कि इतना आप समझ लीजिए कि 25 के आसपास या 25 के बाद बीसीसी का लीग का काउंसलिंग आपका कंफर्म होगा। ठीक है, इसके पहले नहीं होगा। तो आप लोग कमेंट मत करिएगा, सबसे पहली बात। और दूसरी बात देखिए, ऐसा बोर्ड कर रहा है इसके पीछे रीज़न क्या हो सकता है, तो सिंपल से रीज़न है कोविड नाइन्टीन पहला रीज़न हो सकता है। ठीक है, और दूसरा आपका क्या हो सकता है, इलेक्शन जो हम लोग में था, ठीक है, बिहार में आपको पता होगा कि इलेक्शन भी था, तो इसका रीज़न ये भी हो सकता है। दो ही रीज़न के कारण ये डिले कर रहा है, बट ऐसा नहीं करना चाहिए था उसको। ठीक है, ऐसे तो अभी तो कोरोना वायरस भी सब कुछ जो है नॉर्मल की तरह हो गया है, इलेक्शन भी ख़त्म हो गया, तो इसको जल्दी से जल्दी रिजल्ट दे देना चाहिए था, बट फिर भी पता नहीं ये बोर्ड को क्या हो गया है, ये बहुत डिले कर रहा है। और बहुत ही चिंताजनक की बात है कि हम लोग का सेशन में भी लेट हो जाएगा, और पता है आपको जब सेशन लेट हो जाएगा तो आपको पढ़ने में थोड़ा सा परेशानी होती है, क्योंकि जितना जल्दी सेशन हम लोगों का बनता है तो हम लोग जल्दी पास आउट करेंगे तो थोड़ा सा अच्छा लगता है, बट जितना सेशन लेट कर रहा है उतना हम लोग की क्या कर सकते हैं, एक तरीका से अभी खाली समय हम लोग कुछ नहीं कर रहे हैं, बेरोजगारी भी है ऐसे भी। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और कब तक फाइनल काउंसलिंग का डेट निकलेगा आपको एक आइडिया लग गया होगा, ठीक है। तो चलिए गाइस मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए गाइस मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।